और अभी को शेयर का जो प्राइस है उसमें हल्की गिरावट हम देख रहे हैं और शेयर का प्राइस अभी जो करंट प्राइस है वो है one eighty five rupees fifty पैसे का। पिछले कुछ सेशन से हम देख रहे हैं कि शेयर के अंदर एक हल्की गिरावट देखी जा रही है, लेकिन क्या लेवल है जहां पर कि हमें इसमें एंट्री करनी चाहिए? तो मेरा ये मानना है कि शेयर के अंदर इसके बाद अगर एक और हल्की गिरावट आती है तो शेयर यहाँ से टूटता हुआ वन सेवेंटी रुपीज़ तक जा सकता है, यानी कि करंट के लेवल से अभी शेयर अपने बहुत ही स्ट्रॉन्ग जोन पर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है और अगर यहाँ से अगर इसमें और गिरावट आती है तो शेयर यहाँ से टूटता हुआ वन सेवेंटी रुपीज़ तक जा सकता है। दोस्तों, यंग जनरेशन में बहुत ही कम लोग ऐसे होंगे जिन्होंने Zomato का नाम नहीं सुना होगा। Online food delivery company Zomato youngster के अंदर बहुत ही पॉपुलर नेम है। 2024 यानी थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 को फोर्थ क्वार्टर को कंपनी ने 175 करोड़ रुपीस का अपना क्वार्टरली नेट प्रॉफिट डिक्लेयर किया था और थ्रू आउट कंपनी पिछले फोर क्वार्टर से अपने आप को प्रॉफिट डिक्लेयर करती आ रही है। तो आज के इस Video में हम एनालाइज करेंगे Zomato Limited के शेयर को, जानेंगे कि इसका शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म टारगेट क्या है, क्या है इसका एंट्री और एग्जिट लेवल। साथ ही हम कंपनी के कुछ फाइनेंशियल डेटा को भी एनालाइज करेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ इस Video में शुरू से लेकर अंत तक, जहां हम एनालाइज करने जा रहे हैं Zomato Limited के शेयर को। Zomato Limited का शेयर थर्टीन मई को अपने हाई 207.20 पर पहुंचा था। पिछले अगर हम इसके ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो कंपनी का शेयर थ्रू आउट बहुत तेज़ी से बढ़ा था और इसने अपने नए हाई को बनाया था। हम देखेंगे कि यहाँ पर ये हमारे पास है ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी थ्री को, वहाँ से शेयर अपना बढ़ता हुआ बहुत तेज़ी से ऊपर गया था और अपने नए हाई पर बनाया था। अगर इसके फर्दरली हम देखेंगे तो यहाँ पिछले जो क्वार्टर था मीन्स ये हमारे पास है ट्वेल्थ जनवरी से लेकर के ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल तक ऑलमोस्ट एक क्वार्टर में शेयर बहुत कंसोलिडेट रहा था और ये एक कंसोलिडेट जोन यानी कि 50 और 55 रुपीज़ के लेवल पर पहुंच गया था। नहीं, उसके बाद कंपनी ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और शेयर लगातार अपनी नई हाई पर पहुंचता जा रहा है। और अभी को शेयर का जो प्राइस है उसमें हल्की गिरावट हम देख रहे हैं और शेयर का प्राइस अभी जो करंट प्राइस है वो है one eighty five rupees fifty पैसे का। पिछले कुछ सेशन से हम देख रहे हैं कि शेयर के अंदर एक हल्की गिरावट देखी जा रही है, लेकिन क्या लेवल है जहां पर कि हमें इसमें एंट्री करनी चाहिए? तो मेरा ये मानना है कि शेयर के अंदर इसके बाद अगर एक और हल्की गिरावट आती है तो शेयर यहाँ से टूटता हुआ वन सेवेंटी रुपीज़ तक जा सकता है, यानी कि करंट के लेवल से अभी शेयर अपने बहुत ही स्ट्रॉन्ग जोन पर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है और अगर यहाँ से अगर इसमें और गिरावट आती है तो शेयर यहाँ से टूटता हुआ वन सेवेंटी रुपीज़ तक जा सकता है। ये इसका एक क्रूशियल लेवल होगा जहाँ पर ये अपने आप को फिर से सपोर्ट करने की कोशिश करेगा। तो यहाँ से टूट करके अगर शेयर गिरता है तो इसका जो नेक्स्ट लेवल होगा वो वन सेवेंटी रुपीज़ का होगा। साथ ही अगर शेयर यहाँ से बढ़ता है तो उसके बाद जो शेयर की हम देख रहे हैं कि आने वाले समय में शेयर यहाँ से बढ़ता हुआ अगले जो पिछला इसका जो पिछला हाई था 207 को उसको इजीली ब्रेक करके नया जो हाई बनाएगा।
वो टू हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ तक जा सकता है। यानी कि शेयर अपने करंट लेवल से अगर ऊपर की ओर जाएगा तो जो इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा टू हंड्रेड इलेवन रुपीज़ का, जो पिछले टू हंड्रेड सेवन से चार रुपये ऊपर होगा। साथ ही उस लेवल को कुछ समय तक मेंटेन करने के बाद आने वाले समय में शेयर यहाँ से बढ़ता हुआ दो सौ चालीस रुपये तक जा सकता है। ये दो से तीन महीने का एक टारगेट हम लेके चलते हैं। Zomato Limited NSE और BSE दोनों ही स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड होता है। मार्केट कैप्चरिंग है one sixty three seven eight four point nine nine crore की। शेयर का प्राइस सिक्सटी टू रुपीज़ से बढ़ता हुआ टू हंड्रेड सेवन रुपीज़ के अपने हाई तक पहुंचा था एक साल के अंदर। शेयर के अंदर वॉल्यूम बहुत अच्छी है, हम देख सकते हैं कि थ्रू आउट शेयर के अंदर बहुत तेज़ी से वॉल्यूम बढ़ रही है और करंट में जो शेयर का प्राइस है अपने one eighty five point five five पर क्लोज हुआ है। देखते हैं कंपनी का रिपोर्ट कार्ड। तो रिपोर्ट कार्ड से हमें पता चलता है कि जो शेयर का पी रेशियो है वो है one twenty three point one four का, अर्निंग पर शेयर है वन पॉइंट फाइव एट की, सेल है वन एट टू फोर की, फेस वैल्यू है वन रुपीज़ की। कंपनी ने अपने शेयर के ऊपर कोई भी डिविडेंड या बोनस अभी तक नहीं डिक्लेयर किया है। मार्जिन है टू पॉइंट फोर एट का। साथ ही हम देखेंगे कंपनी का चार्ट जो एक साल का है, जहां पर हम कंपनी के 50 डीएमए और 200 डीएमए को भी हम एनालाइज करेंगे और देखेंगे कि शेयर का प्राइस अपने लो से बढ़ता हुआ बहुत तेजी से ऊपर की ओर भागा था और करंट में शेयर अपने 50 डीएमए और 200 डीएमए से ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है, जहां पर करंट शेयर के कंपेयर डी शेयर के प्राइस पे जो 50 डीएमए है वो है 182.59 का, 200 डीएमए है 142.19। तो शेयर अपने 50 डीएमए 200 डीएमए से दोनों से ऊपर ट्रेड करता हुआ हमें दिखाई देता है और इसके अंदर अभी और तेजी से हमें मूवमेंट आती हुई दिखाई दे सकती है फ्यूचर में। साथ ही इसके अंदर हम देखेंगे कि शेयर के अंदर बहुत ज़्यादा वॉल्यूम हमें पूरे साल भर दिखाई जाती है और शेयर के अंदर पूरा जो वॉल्यूम है वो बढ़ता जा रहा है। जहां पिछले कुछ समय में शेयर में एक कंसोलिडेशन आ गया था, उसको ब्रेक करता हुआ शेयर बहुत तेजी से ऊपर की ओर बढ़ता हुआ दिखाई देता है। कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट को, जहां पर कंपनी की सेल, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और हम साथ ही कंपनी के नेट प्रॉफिट को भी देखेंगे। तो कंपनी की सेल को एक बार देखें तो कंपनी की सेल के अंदर क्या Performance हम देखेंगे कि सेल के अंदर कंपनी की जो सेल है पिछले चार क्वार्टर में, जहां पर जून 23, सितंबर 23, दिसंबर 23 और मार्च 23 को हम देखेंगे तो यहाँ देखेंगे कि सेल के अंदर थ्रू आउट काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट कंपनी ने दिखाई है और सेल में लगातार बहुत तेज़ी से बढ़ती हुई दिखाई देती है सेल। कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट को भी हम देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट के अंदर जहां पहले नेगेटिव था तो उसको कंपनी ने बहुत तेज़ी से इंप्रूव किया है और नेगेटिव से कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो कन्वर्ट होकर के पॉजिटिव हो गया है। देखते हैं कंपनी का प्रॉफिट तो हम देख रहे हैं कि पिछले चार क्वार्टर के अंदर कंपनी थ्रू आउट अपने आप को प्रॉफिट बुक कराती आ रही है और कंपनी का पिछला चार क्वार्टर है लगातार उसके अंदर प्रॉफिट है। तो नेट प्रॉफिट को हम देखेंगे जहां नेट प्रॉफिट कंपनी का पहले नेगेटिव में था तो उसके फर्दर अब हम देखते हैं कि यहाँ पर कंपनी का जो प्रॉफिट है वो बढ़ता हुआ पॉजिटिव हुआ है और पिछले चार क्वार्टर में कंपनी अपने आप को प्रॉफिट डिक्लेयर करती है और साथ ही कंपनी के प्रॉफिट में बहुत तेज़ी से इंप्रूवमेंट हो रहा है। और जहां हम देख रहे हैं कि पिछला जो क्वार्टर के अंदर कंपनी का प्रॉफिट था, देखेंगे दिसंबर 23 के अंदर मार्च 23 में जहाँ कंपनी का नेट प्रॉफिट दिसंबर 23 में था 138 करोड़ रुपीस का और मार्च 24 के अंदर कंपनी का प्रॉफिट बढ़ के हो गया है 175 करोड़ रुपीस का।
एक नज़र डालते हैं कंपनी की बैलेंस शीट पे, तो कंपनी की बैलेंस शीट में हम देखेंगे रिजर्व की क्या पोजीशन है कंपनी के पास। तो कंपनी की जो रिजर्व है वो मार्च 23 के अंदर जहाँ थी 18,623 करोड़ की, वो बढ़ करके मार्च 24 में हो गई है एक साल के बाद 19,545 करोड़ रुपीज़ की। साथ ही कंपनी के अगर हम बोरोविंग्स या अदर लाइबिलिटीज़ को देखेंगे तो कंपनी की बोरोविंग्स को हम देखेंगे तो कंपनी की बोरोविंग्स में क्या चेंजेस आई है, तो मार्च 23 के अंदर कंपनी के पास बोरोविंग थी 507 करोड़ रुपीस की, जो बढ़ के हो गई है 749 करोड़ की। और कंपनी की जो लाइबिलिटीज़ में अदर लाइबिलिटीज़ जो है कंपनी की वो मार्च 23 के अंदर थी 1632 करोड़ रुपीस की, जो बढ़ के हो गई हैं 2194 करोड़ रुपीस की। अब देखते हैं कंपनी की Share holding पैटर्न्स में कि क्या पोजीशन है डिफरेंट होल्डर्स की कंपनी के अंदर। तो यहाँ पर अगर हम कंपनी के डिफरेंट होल्डर्स को देखेंगे तो यहाँ हमें पता चलता है कि कंपनी के अंदर जो FIIs का है उसमें 46.99% FIIs की होल्डिंग है टोटल। नॉन इंस्टीट्यूशंस इसमें है 28.04% की, इंश्योरेंस कंपनीज का इसके अंदर 2.25 का, म्यूचुअल फंड का 11.96% का है, अदर पार्टीज़ का 9.18% और कस्टोडियंस का इसका 1.58% की टोटल होल्डिंग है। तो इस तरह से कंपनी के Share holding पैटर्न की Performance हमने देखी है। वापस लौटते हैं अपने चार्ट पैटर्न पर और हम देखेंगे कि शेयर के अंदर काफ़ी तेज़ी से इंप्रूवमेंट हमें दिखाई देता है। शेयर का प्राइस बहुत तेज़ी से ऊपर की ओर भागा है और शेयर ने अपने नए ऊंचाइयों को छुआ है। साथ ही अगर मैं यहाँ पर वॉल्यूम्स को देखें दिखाऊंगा तो हम देखेंगे कि वॉल्यूम्स शेयर के अंदर बहुत अच्छी हैं, लगातार शेयर के अंदर वॉल्यूम बनी हुई हैं और इसी की वजह से शेयर के अंदर हम देखेंगे कि इसमें नई नई ऊंचाइयों को शेयर भाग रहा है और आने वाले समय में शेयर के अंदर और भी पोटेंशियल है। हाँ, कुछ समय से हम देख रहे हैं कि शेयर के अंदर हल्की गिरावट है, जो डेफिनेटली जो हम देख रहे हैं कि शेयर में इस समय जो पूरा जो शेयर मार्केट है वो मे भी इंतजार कर रहा है आने वाले इलेक्शन के रिजल्ट का, तो इसलिए काफ़ी कंसोलिडेट है और आने वाले समय में मेरा मानना है कि शेयर के अंदर काफ़ी पोटेंशियल है, आने वाले समय में शेयर में बहुत तेज़ी से इंप्रूवमेंट आएगा। तो यहाँ पर आप 170 रुपीज़ का एक स्टॉप लॉस लेकर के शेयर के लिए 210 के शॉर्ट टर्म और 240 के लिए इसके दो महीने के टारगेट को लेकर चल सकते हैं। और मेरा मानना है कि ये बहुत तेज़ी से ये लेवल इसमें आप देख सकते हैं। इसके साथ दोस्तों किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको उसके बारे में सभी रिस्क एंड रिवॉर्ड को जान लेना चाहिए और तभी उसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए। तो आप इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने रिस्क एंड रिवॉर्ड को जान लें। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching.